Hello student, welcome to my YouTube channel BSc Bio Wallah. Student, आज इस लेक्चर में हम आपके साथ डिस्कशन करेंगे बीएससी फोर्थ सेमेस्टर के, ठीक है, यूनिट सेकंड का। आपने थंबनेल में देख लिया होगा, यूनिट सेकंड का हम लोग आपके सामने आज MCQ को डिस्कस करेंगे। ठीक है, सेकंड यूनिट के MCQ को आज आपके सामने हम लोग डिस्कस करेंगे। प्रीवियस क्लास में मैंने आपको यूनिट वन का बताया था MCQ के बारे में, ठीक है। आज हम लोग सेकेंड यूनिट के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कि क्या इसमें पूछा गया है, ठीक है। आपसे पहला क्वेश्चन पूछा गया है कि cotton fibre made up of, मतलब जो कॉटन का फाइबर होता है वो किससे बना होता है, तो वो बना होता है आपका सेलुलोज से, ठीक है। क्योंकि आप लोग अगर हमारा प्लेलिस्ट देखे होंगे तो हमने कॉटन के बारे में पढ़ाया भी है, ठीक है। तो सेलुलोज फाइबर से कॉटन प्राप्त किया जाता है। कॉटन कई होते हैं, जैसे सनहेम्प हो गया, पेटुआ हो गया, ठीक है। तो बहुत सारे कॉटन के बारे में हमने वहाँ पे बताया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Long fibre of cotton are called as, जो सबसे बड़ा कॉटन होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, ठीक है, उसको हम लोग लिंट के नाम से जानते हैं। और जो सबसे छोटा होता है उसको हम लोग फज के नाम से जानते हैं। सबसे बड़े कॉटन को हम लोग लिंट के नाम से जानते हैं और छोटे कॉटन को फज के नाम से जानते हैं। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन भी है, short cotton, short fibre of cotton are called as fuzz, ठीक है। Coconut fibre are extracted from which part of fruit, ठीक है। जो कोकोनट होता है, नारियल होता है, उससे भी फाइबर को प्राप्त किया जाता है। नारियल की रस्सी आप लोग देखते हैं, ठीक है, वो भी क्या है, एक प्रकार की फाइबर है। तो वो नारियल के किस पार्ट से, फ्रूट, नारियल के फ्रूट से प्राप्त होता है, ठीक है, फ्रूट के किस पार्ट से होता है, तो मीसोकार्प। होता क्या है, जैसे आप लोग देखते हैं जनरली जब ग्रीन कलर का होता है आपका नारियल तो इस प्रकार से दिखाई पड़ता है। आप लोग होंगे जो नारियल के पानी जो होती है, ठीक है, नारियल पानी, उसको भी पिए होंगे। तो देखिए सबसे बाहर क्या होता है, सबसे बाहर होता है इंडोकार्प, ठीक है, सॉरी ईपी कार्प होता है सबसे बाहर, उसके अंदर होता है मीसोकार्प और उसके अंदर होता है इंडोकार्प, ठीक है। यानी कि टोटली देखा जाए तो उसमें तीन लेयर होती है, ठीक है। एक लेयर में जिसमें वाटर भरा रहता है, ठीक है, उसके बाहर क्या होता है, ठीक है, ये इंडोकार्प हो गया, ये वाला मीसोकार्प हो गया, और इसके बाहर जो होगा वो ये इंडोकार्प, मीसोकार्प, एक्सोकार्प या इपीकार्प बोल देते हैं, ठीक है। जो सबसे बाहर जो आपको हरे कलर की दिखाई पड़ती है पतली सी लेयर, उसके बाद वाली जो लेयर होती है उसको मीसोकार्प कहते हैं। और उसी को सुखा करके नारियल से जो है कि रस्सी यानी कि फाइबर को ऑब्टेन किया जाता है, ठीक है। चलिए, one of the following natural source of rubber, तो रबर किससे प्राप्त किया जाता है? तो हैबिया ब्राजीलेंसिस से, ठीक है, हैबिया ब्राजीलेंसिस से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है the flax fibre obtained from, flax का मतलब क्या होता है? जो तनते हों, ठीक है, जिस फाइबर को खींचने पे वो तन जाए उसको फ्लैक्स बोलते हैं, ठीक है। तो उसका नाम है, देखिए बॉटनिकल नेम दिया गया है लाइनस अस्टी, ठीक है, अस्टी टाइटिमस, टाइटिस्टिमस, ठीक है। देखिए ये जो फाइबर होता है इसको फ्लैक्स फाइबर भी बोलते हैं, क्योंकि देखिए आप लोग आमतौर पे देखते होंगे सन, सन देखते हैं ना, सनई जिसको बोल देते हैं गांव में, सन या सनई बोलते हैं, जिसमें येलो कलर के फ्लावर लगते हैं, ठीक है, पीले कलर के फ्लावर लगते हैं। लोग उसे फूड के रूप में यानी कि फूड मटेरियल के रूप में भी यूज करते हैं, ठीक है। कुछ लोग सब्जियां बनाते हैं, कुछ लोग उसका जो है कि अलग चीज़ में यूज करते हैं। तो वही होता है फ्लैक्स फाइबर, ठीक है, जिसको हम लोग लाइनस, ठीक है, लाइनस यूसी टाइटिस सीमम कहते हैं, ठीक है, टाइटिस सीमम, यूटी, ठीक है, सॉरी यूसी, ठीक है, यूसी टाइटिस सीमम, ठीक है, इसका नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे, one of the following oil seed crop, यानी कि ऐसे फसल बताइए जिसके सीड से ऑयल निकाला जाता हो। तो आप लोग देखते हैं सनफ्लावर जो होता है उसके सीड से निकाला जाता है। मेरी गोल्ड, क्रॉकस, ये सब क्या होते हैं, ये इसके फ्लावर से जो है कि इसके आप कह सकते हैं कि मेरी गोल्ड का फ्लावर में जल्दी तो सीड अच्छे से देखने को नहीं मिलता, ठीक है, और उसमें मेच्योर होने में काफ़ी टाइम लगता है, तो उसमें सीड उसका बहुत लेट बनता है, लेकिन उससे ऑयल भी आप अच्छे से प्राप्त नहीं कर पाते। तो सनफ्लावर के में देखते हैं कि काफ़ी अच्छे से निकल जाता है, ठीक है। देखिए fibre obtained from the epidermis seed coat of the coat are, देखिए एपिडर्मिस ऐसा फाइबर है जो एपिडर्मिस के कोट से प्राप्त किया जाता है, ठीक है। तो कॉटन, ठीक है, जैसे फाइबर क्या होते हैं, फाइबर तो जूट भी है, सनहेम्प भी है, कोकोनट भी है, लेकिन जो कॉटन होता है, कॉटन का जो प्लांट होता है, ठीक है, उसके एपिडर्मिस से आप लोग देखते हैं ना, पेटुआ देखते होंगे, तो उसके बाहर क्या होता है, ठीक है, उसके बाहर जैसे ये प्लांट होता है ना, ग्रीन कलर का बनाते हैं, ये जैसे प्लांट है तो प्लांट के बाहर एक पतली पतली लेयर पाई जाती है, ठीक है, इसे इसके बाहर पतली पतली लेयर पाई जाती है, ठीक है, पतली पतली सी लेयर होती है, ठीक है, जिसको क्या करते हैं, जिसको लोग अब ऐसे है तब प्लांट है ये पूरा, तो प्लांट के बाहर पतली पतली लेयर पाई जाती है, जिसको क्या करते हैं, पहले उसको जैसे कॉटन का प्लांट है तो उसको काट देंगे, काटने के बाद उसको पानी में, ठीक है, तालाब में, नदी में, हमने बताया भी है कॉटन के बारे में, रख देते हैं ताकि वो जो कि ढीला हो जाए, ठीक है, उसको पीट भी देते हैं, ठीक है, किसी पत्थर पे या लकड़ी पे रख के पीट देते हैं ताकि जो फाइबर वो ढीली हो जाए, फिर बाद में उसको इस रेशे को बाहर निकाल लेते हैं और जिससे अच्छे अच्छे फाइबर प्राप्त किए जाते हैं। तो कॉटन का फाइबर एपिडर्मिस के बाहर वाले लेयर से निकाला जाता है, ठीक है। आपने अगर लेक्चर देखा होगा तो अच्छी चीज़ से मैंने आपको बताया। पेट्रोक्राफ किससे प्राप्त होता है, तो जेट्रोफा से, ठीक है, जेट्रोफा से। Natural rubber is the polymer of isoprene. Isoprene, देखिए प्रीन, आइसोप्रीन क्या होता है, जब ओ एच ग्रुप जुड़ जाता है तो आइसोप्रीन बन जाता है, ठीक है, प्रीन में, तो उससे रबर प्राप्त किया जाता है, ठीक है। और ये देखिए ये, ये आइसोप्रीन ग्लू और ये फिनॉल, ये सब क्या है, सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स है, ठीक है। आगे आपसे पूछा गया है which country is the world largest producer of natural rubber, तो थाईलैंड में सबसे ज़्यादा रबर के प्लांट देखे जाते हैं और वहाँ पे जो कि सबसे ज़्यादा इसका प्रोडक्शन होता है। Which is not oil seed, ऐसा कौन सा जिसके सीड से ऑयल नहीं निकाला जाता है, तो आप लोग देखते हैं सनफ्लावर के सीड से, ग्राउंड नट मूंगफली के भी सीड से तेल निकलता है, ठीक है, सोयाबीन के भी सीड से मूंगफली निकलता है, लेकिन ऑसिमम जो होता है, धनिया होता है, उसके सीड से तेल नहीं निकलता। Which chemical compound in the mustard responsible for the mustard pungent taste, जो तीक्ष्ण, देखते कभी कभी जो मस्टर्ड का आयल होता है तीक्ष्ण होता है, ठीक है, तो किसके द्वारा होता है, सेनी ग्रीन के कारण वो होता है।
सुपारी और बीटल नट, ठीक है, obtain from the Areca catechu, ठीक है, एरिका कैचुकी के बारे में हमने आपको बताया भी है, एरिका नट के बारे में बताया है, बीटल पान के बारे में बताया है, सब कुछ आपको बता रखा हम लोग। मैस्टिकेटरीज आप लोग पढ़े होंगे तो प्लेलिस्ट में हमने सारे क्वेश्चन के आंसर लगभग आपको मिल जाएंगे। कोकोआ क्या होता है? कोकोआ देखिए आप कह सकते हैं कि, अ, बीवरेज प्लांट है, कल हमने बताया था बीवरेज में आता है ये कोकोआ आपका, ठीक है, नॉन बीवरेज होता है, नॉन अल्कोहलिक बीवरेज होता है, ठीक है, तो उससे ये प्राप्त किया जाता है। कोकोआ एक प्रकार का आप कह सकते हैं कि चाय की तरह होता है, ठीक है, नॉन बीवरेज होता है, कोकोआ होता है, काढ़ा जानते होंगे काढ़ा आप लोग, तो वही है कोकोआ, ठीक है। तो ये क्या करता है, आपको रिलैक्स महसूस कराता है, ठीक है। तो जो ये होता है ये जो कि एथ्रो, ठीक है, इरेथ्रोजाइलम कोका से प्राप्त किया जाता है। Indian hemp obtain from the Indian hemp, यानी कि जो यहाँ की फाइबर होते हैं, ठीक है, वो किससे प्राप्त किए जाते हैं, तो कैनाबिस सैटाइवा से। What type of tissue is the timber wood, यानी कि किस प्रकार की जो लकड़ी होती है जिससे टिम्बर यानी कि इमारतें बनाई जाती हैं, तो सेकेंडरी जाइलम। सेकेंडरी जाइलम का मतलब ये है जैसे प्लांट है जब वो मेच्योर हो जाता है, देखते हैं ना कि हाँ भाई ये प्लांट पक गया है, लाल कलर का दिखाई पड़ने लगता है, ठीक है, उसमें बहुत सारे एनुअल रिंग बन जाती है, ठीक है। तो सेकेंडरी जाइलम जब उसमें आ जाता है, जब सेकेंडरी ग्रोथ होने लगता है प्लांट में, तब कहते हैं प्लांट एकदम तैयार हो चुका है, ये प्लांट जो है कि वो अब जो है कि, आ, मेच्योर हो चुका है, ठीक है, काफ़ी ओल्ड हो चुका है, तो उससे अच्छी अच्छी टिम्बर यानी कि इमारती लकड़ी ये बनाई जाती है। Wood of Pinus is pycnoxylic, ठीक है, आगे बढ़िए। The wood form in the spring season due to high combination activity is term. देखिए स्प्रिंग सीजन पहले क्या होता है, बसंत का मौसम, ठीक है, यानी कि जो स्प्रिंग सीजन में लकड़ियाँ बनती है, ठीक है, क्यों बनती है, हाई कॉम्बिनेशन एक्टिविटी टर्म, तो उसको हम लोग कहते हैं अर्ली वुड। देखिए स्प्रिंग सीजन बसंत मौसम में क्या होता है, ठीक है, नई नई पत्तियां लगती हैं, ठीक है, तो उस टाइम क्या होता है, जो लकड़ी होती है वो अर्ली स्टेज में होती है, वुड अर्ली स्टेज में होता है, तो उसके लिए टर्म दिया जाता है अर्ली वुड, ठीक है। The xylary element and narrower and smaller in, जो जैलरी होता है, ठीक है, जैलरी जो एलिमेंट पाए जाते हैं उसमें देखते हैं कुछ तरफ पतले होते हैं और कुछ तरफ स्मॉलर होते हैं, तो वो आटम वुड में दिखाई पड़ते हैं, ठीक है। चलिए, bulged in growth of xylem parenchyma into tracheid is called as thallus, ठीक है।
Indigo is a dark blue colour natural dye, ठीक है। इंडिगो आप लोग पेंट समझते हैं, पेंट जो कलर देता है, डाई मतलब कलर देने वाला, ठीक है। तो वो क्या होता है, इंडिगो पेंट एक कंपनी है एक ठो, लेकिन इंडिगो एक प्रकार की क्या है, डार्क ब्लू कलर की कलर होता है, ठीक है, जो कि किससे प्राप्त किया जाता है, एक डाई है, यानी कि प्लांट के लीफ से प्राप्त किया जाता है, और उस प्लांट का नाम है, उस प्लांट का नाम है इंडिगोफेरा, इंडिगोफेरा लिंटिकोरिया, ठीक है, इंडिगोफेरा लिंटिकोरिया, जो कि उसके लीफ से प्राप्त किया जाता है क्या, पेंट यानी कि dye. Henna, henna is obtained from the leaves of young shoot, यानी कि हेना एक प्रकार की जो क्या है, एक प्रकार की आप कह सकते हैं कि प्लांट है, ठीक है, उसके लीफ से, ठीक है, उसके लीफ से प्राप्त किया जाता है, ठीक है, सॉरी, हेना एक प्रकार का मटेरियल है जो कि लीफ से, यंग लीफ से प्राप्त किया जाता है, और उस प्लांट का नाम है लासोनिया इनर्मिस, ठीक है। Family, sorry, family eucalyptus, eucalyptus जो फैमिली है वो माइट्रेसी फैमिली में आती है। फ्लेवर एंड एरोमा, फ्लेवर क्या होता है, जो एक प्रकार की आप कह सकते हैं कि महक दे, आ, टेस्ट देता हो, एरोमा जो महक देता है, ठीक। तो टर्पिनॉइड्स होते हैं, टर्पिन आपको पढ़ाया भी है हमने, ठीक है, तो उससे वो निकाले जाते हैं। Botanical name of sugar cane, ये तो बहुत बार बताया है, saccharum officinarum. Botanical name of canola री सॉरी यानी कि रेपा सीड, ठीक है, रेपा सीड, कैनोला रेपा सीड जो होता है उसका बॉटनिकल नेम पूछा गया है, ठीक है, तो उसका बॉटनिकल नेम होता है ब्रेसिका नेपस, यानी कि जो ये है एक प्रकार की सरसों की फैमिली है, ठीक है, सरसों का, सरसों की बहुत सारी प्रजातियाँ आती है, जैसे ब्रेसिका नाइग्रा, ब्रेसिका कंपेस्टी, ब्रेसिका जंसिया, ठीक है। तो उसमें पूछा गया है जो कैनोला रेपा सीड होता है वो किस प्रजाति यानी कि किस मस्टर्ड की प्रजाति स्पीसीज से या प्रजाति से प्राप्त की जाती है। Botanical name of palm seed, palm जो होता है, पाल्म ऑयल सीड होते हैं, पाम ऑयल सीड आप लोग नाम सुनते होंगे, वो किससे प्राप्त किया जाता है, तो इले इलेइस, ठीक है, इलेरिस क्यूनिसिस से, ठीक है, ग्यूनिसिस से वो प्राप्त किया जाता है। Which part, sorry, which plant is used in paper industry as the source of as the source of the raw material for paper. ठीक है, तो देखिए बहुत सारे प्लांट से पेपर को प्राप्त किया जाता है। रॉ मटेरियल के रूप में बम्बू के लकड़ी से भी, यूकेलिप्टस से भी, साइप्रस पपाया से भी, पैपरस से भी, और बहुत सारे प्लांट होते हैं जिससे क्या होता है, पेपर को बनाया जाता है, यानी कि रॉ मटेरियल के रूप में यूज करते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें, तो इसका ऑल ऑफ these answer हो जाएगा। बायोफ्यूल क्रॉप, तो नीम के प्लांट से बायोफ्यूल को प्राप्त किया जाता है। सॉरी, देखिए जो बायोफ्यूल फ्यूल क्या होता है, जैसे कॉर्न हो गया, ठीक है, शुगर केन हो गया, सोयाबीन हो गया, इन सब से क्या होता है, बायोफ्यूल निकाला जाता है। लेकिन नीम के प्लांट से बायोफ्यूल, क्योंकि ये इडिबल होता है, ठीक है, ये इडिबल होते हैं इसलिए इससे नहीं निकाला जाता, ठीक है। सोयाबीन भी इडिबल होता है, लेकिन क्या होता है, इससे भी बायोफ्यूल निकाला जाता है, ठीक है। बेस्ट फाइबर और phloem fibre obtain from the, ठीक है, सबसे अच्छा फाइबर किस फ्लोएम के पार्ट से निकाला जाता है या फ्लोएम फाइबर आप कह सकते हैं कहाँ से प्राप्त किया जाता है, तो कार्कोकस कैपुसलेरिया, ठीक है, या लेरिस बोल देते हैं, कैपुसलेरिस, ठीक है। Which is excellent source of natural red colourant, ठीक है। तो देखिए बीट रूट क्या होता है, चुकंदर, चुकंदर होता है, ठीक है, उससे क्या होता है, सबसे अच्छा रेड कलर का कलर ऑब्टेन किया जाता है बीट रूट से, ठीक है। आगे बढ़िए, the stevioside is the chemical compound responsible for sweetness in the found in the stevia, ठीक है, stevia. Specific gravity of the timber depend upon the polar present in the timber, ठीक है, ये वाला आंसर हो जाएगा। In winter season the activity of cambium reduces in large excellent sorry large extent and wood produces during this time are called as autumn season. यानी कि जो विंटर का मौसम होता है उस टाइम अच्छे जो वुड प्राप्त करने वाले होते हैं उस टाइम अच्छी वुड प्राप्त होती है तो ऑटम सीजन में, ठीक है। चलिए, which fibre crop is called as golden fibre, तो जूट को हम लोग गोल्डन फाइबर या गोल्डन क्रॉप फाइबर के नाम से भी जानते हैं। The concentrated oil extracted from the plant that retain the natural Smell and flavour their source plant are called as essential oil. यानी कि ऐसे प्लांट, ठीक है, ऐसे प्लांट, ठीक है, जो हमारे भोजन में, ठीक है, या हम अपने दैनिक जीवन में यूज करने वाले ऑयल को इसेंशियल ऑयल के नाम से जानते हैं। कुछ ऑयल होते हैं जो वेजिटेबल होते हैं, कुछ सैचुरेटेड होते हैं, कुछ अनसैचुरेटेड होते हैं, ठीक है, जो हीट करने पे उड़ जाते हैं, ठीक है, टेम्परेचर एटमॉस्फेयर में चले जाते हैं, ठीक है, कुछ नेचुरल होते हैं, तो ये सब। लेकिन हमारे आपके लिए इसेंशियल ऑयल ज़रूरी होते हैं, यानी कि जैसे मस्टर्ड का ऑयल हो गया, ठीक है, तो ये सब ऑयल हो गए, तो इसमें अच्छे कलर की स्मेल भी होता है और फ्लावर भी होता है। Sap wood is the synonymous with the outer layer of secondary xylem. Sap wood को हम लोग outer layer of secondary xylem के नाम से भी जानते हैं। Jute fibre are the best fibre obtained from the secondary phloem. Duramen क्या होता है? हार्ट ऑफ वुड होता है, ठीक है। Cambium activity highest in the spring season, जो कैम्बियम होता है वो स्प्रिंग सीजन में ज़्यादा वर्क करता है। Cotton, jute and coconut fibre are the example of plant fibre. Cotton, jute, coconut ये सब किससे? प्लांट से प्राप्त किए जाते हैं ना। Plant fibre obtained from the seed hair, तो cotton fibre. Plant fibre obtained from the leaf, तो agave fibre. Plant fibre obtained from the stem, sorry यही तो हो गया। Family of cotton Malvaceae family, ठीक है, मालवेसी फैमिली में कॉटन वगैरह के प्लांट आते हैं। रोजेसी फैमिली में रोज आता है, फेबेसी फैमिली में आपका ये जितने भी दलहनी फसलें हैं ये सब आती हैं। BT cotton has effective resistant against which of the following insect. देखिए जो बीटी कॉटन होता है, बायोटेक्नोलॉजी जो कॉटन बनाए जाते हैं वो डिफरेंट इंसेक्ट से रेजिस्टेंट होता है, इसलिए उसको हम लोग बोलवार्म भी कहते हैं। Which country leads in total area under cultivated of cotton, तो इंडिया। इंडिया में बहुत सारे ऐसे जगह है जहाँ पे इसका प्रोडक्शन किया जाता है। Which Indian state leads in the production of cotton, तो महाराष्ट्र में, इंडिया के महाराष्ट्र में, ठीक है। तो अभी आपने देखा कि इंडिया में सबसे ज़्यादा इसका प्रोडक्शन होता है, ठीक है। तो वही क्वेश्चन यहाँ पे देखिए थोड़ा सा घुमा के पूछ दिया कि which country largest production of jute in world, तो इंडिया, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कि which is family of flax, तो जो फ्लैक्स होता है, जूट होता है, ठीक है, जिसको सनई बोलते हैं, तो लिग्नेसी फैमिली से वो प्राप्त होता है, ठीक है।
कोकोनट एरिएसी फैमिली है, ये हमने पढ़ाया भी है आपको थर्ड सेमेस्टर में, ठीक है। Which one of the following fibre yield plant, yielding plant, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा जो प्लांट होता है, ठीक है, सबसे ज़्यादा यील्ड जो होता है प्लांट के फाइबर से, वो किससे होता है? तो क्रोटोलेरिया जुनिसिका से, ठीक है, जंसिया से। Coir O R commerce, coir of commerce obtain from the plant coconut, ठीक है। सनफ्लावर जो होता है, ठीक है, उससे ऑयल प्राप्त करता है, जो कि किस फैमिली से बिलोंग करता है? एस्टेरेसी फैमिली से, ठीक है। रेबी सीरियल क्रॉप क्या है? रबी, सॉरी रबी क्रॉप तो वीट आएगा, ठीक है, रबी क्रॉप, रबी सीरियल कह सकते हैं, रबी क्रॉप कह देते हैं। देखिए क्योंकि ये जो कि रबी, देखिए जो प्लांट होता है रबी, खरीफ, जायद, ये तीन होते हैं ना, तो ये रबी में आता है, ठीक है। पोलाइडी लेवल टिटिकम एस्टियम सिक्स यानी कि उस पर देखते हैं, हमने कल बताया भी था, पोलाइडी लेवल टिटिकम एस्टियम में क्या होता है? हेक्सापोडल होता है, ठीक है, तो छः होते हैं। विच मैन मेड से ट्रिटिकल कल ही बताया था। अरहर बिलोंग द फैमिली के जीनस है कैजनल, ठीक है, कैजोरिया केजनस होता है, कैजनस इसका केवल जीनस दे दिया है, ठीक है। आगे बढ़िए, Kalyan Sona and Sabarmati Sonara are the variety of the wheat, ये भी कल हमने बताया था शायद। Which one of the following is not millet, millet यानी कौन सा नहीं है, तो सोरगम, कोडा, ये सब मिलिट है, वीट आपका नहीं है। Fibre great commercial product important derived from epidermis, अभी हमने बताया कि कॉटन जो होता है उसके एपिडर्मिस से प्राप्त किया जाता है। One of the following plant is the variety of timber, ठीक है, तो शीशा जो होता है, शीशम, शीशम जानते हैं ना, शीशम का प्लांट जानते हैं, तो उससे अच्छी अच्छी क्वालिटी की क्या होती है, टिम्बर इमारती लकड़ियाँ बनाई जाती है, ठीक है। Which, which of the following not the fibre plant, not a plant fibre silk, ठीक है, सिल्क क्या है, एक प्रकार का फाइबर नहीं है, एक कॉटन में आता है, ठीक है। फिर पूछा आपसे which of the following surface fibre, cotton हो गया। Botanical name of jute Corcoccus capsularia, Corcoccus capsularia इसका बॉटनिकल नेम है। बॉटनिकल नेम ऑफ टी कल इसको बताया था Camellia sinensis. Jaya and Ratna developed from the green revolution in the India are the variety of rice. Jaya और रत्ना जो है कि वो राइस की फैमिली है, ठीक है। जूट फाइबर बेस्ट फाइबर होते हैं।
Which crop is known as king fibre, cotton को बोलते हैं। Which is the incorrect combination edible oil and its source, ठीक है। तो आप लोग देखते हैं जो मस्टर्ड होता है वो किससे प्राप्त किया जाता है, ठीक है, ब्रेसिका से। तो यही इसका जो कॉम्बिनेशन वो गलत है, ठीक है। यहाँ पे ब्रेसिका रहता तो सारा चीज़ सही हो जाता। Olive oil is obtained from the Oliva, ठीक है, Olea एरियो europaea. Which is the incorrect combination in the plant and its family. Mustard किस फैमिली से आती है? ब्रेसिका, ठीक, ठीक है। तो यहाँ पे क्रूसीफर, ठीक है, जो आपका ये होता है, ठीक है, मस्टर्ड जो होता है वो क्रूसीफर होता है, ठीक है। कुकुरबिटेसी में तो कोना लौकी ये सब आता है आपका, ठीक, क्रूसीफर में आता है मस्टर्ड, ब्रेसिका उसकी जीनस है, ठीक है। Select the correct pair of dye, its plant source and family name, ठीक है। तो कलर्स इंडिगो जो होता है फेबेसी फैमिली से है ना, रैथरेसी फैमिली से, मदार जो कि रुबिएसी फैमिली से पाया जाता है। तो इस प्रकार से आपको पूछा गया कि डाई किस किस से प्राप्त किया जाता है, तो सारा का आंसर सीधा सीधा दिया गया था। Hemp fibre obtained from the cannabis sativa, ये तो अभी अपने ऊपर देखा ही क्वेश्चन था। Cotton fibre made up of cellulose का बना होता है। लिंट फज क्या होता है, आपने बताया कि सबसे लंबा फाइबर, सबसे छोटा फाइबर जो कि कॉटन का होता है, ठीक है। In oil in India hockey sticky are generally made from the Morus alba, ठीक है। Commercial rock is obtained from the, जो रॉक होते हैं कहाँ से प्राप्त होते हैं, बार्क आता है क्यूसिरस से, ठीक है। और कॉर्क, कॉर्क समझ रहे हैं ना, कॉर्क जो छाल होती है उससे। The botanical name of the carnation, carnation जो बॉटनिकल नेम होता है Dionanthus caryophyllus, sorry caryophyllus. The best oil for the plantation of following plant loam, ठीक है, sorry best soil, best soil सबसे अच्छी मिट्टी कौन होती है, तो लोमी सॉइल जो होती है प्लांट के फ्लावरिंग के लिए सबसे अच्छी होती है। The best time of the water following, sorry the best time water following plant, सबसे अच्छा टाइम कौन होता है प्लांट को पानी देने का, तो सुबह, ठीक है, मॉर्निंग में प्लांट को वाटर दिया जाता है। The process use used by the growers to produce well branched compact plant with many flower is called as pinching, ठीक है, pinching.
Excessive vegetable growth is likely to occur in the geraniums if nitrogen level is very high. ठीक है, ये इसका आंसर हो जाएगा। Which is the correct combination of the plant family gram. ठीक है, जो कॉटन होता है, ठीक है, वो मोरेसी फैमिली का होता है। मेज आपने देखा कि आपके, ठीक है, जो कि पोएसी फैमिली का होता है। मेज सनफ्लावर आपका मोरेसी फैमिली का होता है। अब फेबेसी फैमिली में ग्राम आता है। सॉरी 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 सॉरी, देखिए हाँ कॉटन देखिए यहाँ पे उल्टा दे दिया गया, इसका इसमें होता, इसका इसमें होता, ठीक है, ये इसमें होता, तो ये ही है जो ग्राम होता है वो फेबेसी फैमिली से होता है। ठीक है, मेज पोएसी फैमिली का होता है, कॉटन मोरेसी फैमिली का होता है, तो जो ग्राम है वो फेबेसी फैमिली का होता है, यही सही है इसमें। ठीक है, ये सब उसका उल्टा पुल्टा दे दिया गया है। Which plant is the natural raw material extracted sugar cane, sorry white sugar. ठीक है, तो वही शुगर केन गन्ना वही है जो कि किसके लिए, शुगर के लिए होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट लेक्चर में थर्ड यूनिट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको हम सॉल्व करा देंगे। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नए टॉपिक के साथ। ठीक है, अगर आपके कोई डाउट, कोई क्वेरीज, कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में आप अपने डाउट, क्वेरीज, क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। ठीक है, तो और अब वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको डेली डेली नोटिफिकेशंस मिलते रहे।